चौन्तिस्वी अखिल भार्तिय पोस्टल बॉलीबॉल प्रतियोगिता 23 सितंबर से शिम्ला में शुरू होने जा रही है ये प्रतियोगिता इंदिरा गांधी खेल परिसर में आयोजित की जाएगी जिसका शुभारंब शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज करेंगे प्रतियोगिता का समापन 26 सितंबर को होगा समापन मौके पर राजयपाल बंडारु दत्तात्रे विशेश रूप से मौजूद रहेंगे और विजेताओं को पुरुस्कृत करेंगे शिमला में 23 से 26 सितंबर तक आयोजित होने वाली 34 वी अखिल भारतिय पोस्तल बॉलीबॉल प्रतियोगिता में 16 टीमों के लगभग 200 खिलारी भाग ले रहे हैं ये जानकारी डाक विभाक के निदेशक दिनेश कुमार मिस्त्री ने आयोजित पत्रकार वारता के दौरांद। उन्होंने कहा कि इस प्रतियोगिता का आयोजन इंद्रा गांधी खेल परीसर में किया जा रहा है जिसका उद्घाटन शिक्षा मंत्री सुरेश भारतवाज द्वारा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि चार दिन तक चलने वाले इस प्रतियोगिता में बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले खिलाडियों का चैन राष्ट्रिय टीम के लिए किया जाएगा इस प्रतियोगिता में राष्ट्रिय व अंतराष्ट्रिय स्थर के खिलाडी भाग ले रहे हैं डागवभाग इस वर्ष 34 वी अखिल भारती रास्टे वालीवर प्रत्योगता आयोजीत करने जा रहा है तो कि 23 सितंबर 2019 से 26 सितंबर 2019 तर इंद्रा गांदी स्पोर्स कॉंप्रेस में आयोजीत की जा रही है यह एक अखिल भारती प्रत्योगता है जिसमें कुल 16 स्टेट्स कर रहे हैं इसमें इस प्रत्योगता के दौरान विभिन ने जो भी जो हमारा 16 स्टेट्स हैं उसके प्लेयर्स है वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे डागवभाग पिछले डागवभाग की ऐसी विभाग है ऐसी संस्ता है जो कई वर्षों से इस तरह की स्पोर्स आयोज कराने का ही होता है कि जो हमारे कर्मचारी होते हैं जो स्टाफ होता है हमारा काम करता है वो कुछ समय निकाल करके खेल के प्रती जागरुख हो खेल में उसकी रूची बढ़े और खेल से वह जो उसका जो मानसी किस्तिती है और उसकी जो कारे करने की शमता है कारे कुशलता है वो उसमें वृद्धी होती है तो जिसे कि सबी को पता है कि खेल एक बहुत ही अच्छा एक व्याम भी होता है इसमें तो खेलने से मस्तिक्स तो स्वस्ते रहता ही है साथ में हमारा स्वास्त भी अच्छा रहता है तो एक अच्छे मस्तिक्स में अच्छे स्वास्त से ही जो हमारा जो स्टाफ होगा जो कर्मचारी होगा बहतर काम कर सकेगा और एक अच्छी कारेकुश्रत्ता के साथ भाग करना उचा कर सकेगा इसी देशे को लेते वे और इस तरह की प्रवेत्तों कित झाल झाल